Good day all of you. मैं महेंद्र सिंह आर्य, सहायक आचार्य राजनीति विज्ञान। आज हम राजा राम मोहन राय के धार्मिक विचारों का अध्ययन के साथ साथ हम धार्मिक विचार, आर्थिक विचार, सामाजिक विचार और शिक्षा संबंधी विचारों का अध्ययन करेंगे। ठीक है, तो इससे पूर्व हमने राजा राम मोहन राय के बारे में पढ़ा था, उसको मैं एक बार वापस डिस्क्राइब कर दूँ थोड़ा सा शॉर्ट लिए ना। राजा राम मोहन राय, उनका जन्म 22 मई सत्रह सौ बहत्तर, पिता रमाकांत, भाई जगमोहन, माता तारिणी देवी। उन्हें छह भाषा का ज्ञान था, जिसमें बंगला, अरबी, फारसी, हिंदी, संस्कृत। ठीक है, उनकी मृत्यु के बारे में हमने अध्ययन किया कि उनकी मृत्यु सत्ताईस दिसंबर अठारह सौ तैंतीस की हुई। ठीक है, और उनके जो प्रमुख विचार थे जिनमें हमने राजनीतिक विचारों का अध्ययन किया। आज की क्लास में हम राजा राम मोहन राय के धार्मिक, अब एक तरह से एकीकृत रूप से प्रमुख विचार मैंने बोर्ड पे लिख दिए, जिनमें सभी बिंदुओं को हमने समावेश कर दिया। साथ ही जो उनकी प्रमुख रचनाएं थी, संवाद कौमुदी बंगला भाषा में और मिरातुल अखबार अंग्रेजी सॉरी फारसी भाषा में। साथ ही आत्मीय सभा की स्थापना कब हुई? आत्मीय सभा की स्थापना उन्नीस सौ पंद्रह। आत्मीय सभा की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ पंद्रह। और ब्रह्म समाज की स्थापना, ब्रह्म समाज अठारह सौ अट्ठाईस। ठीक है ना, तो ये प्रमुख बिंदु थे उस समय। और आज हम उनकी धार्मिक विचार, सामाजिक विचार, आर्थिक विचार और शिक्षा संबंधी विचारों का अध्ययन करेंगे। राजा राम मोहन राय के धार्मिक विचार। राजा राम मोहन सर्व सर्वाधिक प्रमुख रूप से धार्मिक और सामाजिक पुनर्जागरण के संदेशवाहक थे। अंडरलाइन कर लें क्योंकि ये नोट जो नोट्स है उसमें ये चीज़ मैंने लिखवा दिया आपको। धार्मिक सत्य के प्रति उनके मन में गहरी जिज्ञासा थी। इस जिज्ञासा के कारण उन्होंने विश्व के सभी धर्मों का गहरा अध्ययन किया। वाराणसी में उन्होंने संस्कृत में भारत के प्राचीन धर्म शास्त्रों का अध्ययन किया। अरबी व फारसी के अधिकारपूर्ण ज्ञान के आधार पर उन्होंने इस्लाम को भी मूल स्रोतों के आधार पर अध्ययन किया। ईसाई धर्म भी उनके अध्ययन का विषय रहा। तो इस तरह से मतलब उन्होंने सभी धर्मों के जो धार्मिक ग्रंथ थे उनका सबका अध्ययन किया। किन्होंने किया? राजा राममोहन राय ने। साथ ही जैसे कि मैंने आपको बताया कि उन्होंने दो प्रमुख अखबार जो बंगला भाषा में था उसका नाम क्या था? संवाद कौमुदी। फारसी भाषा में जो अखबार बना था उसका नाम क्या था? मिरातुल अखबार के आदि अखबारों का उन्होंने संचालन किया। ठीक है, धार्मिक विचारक विचारों में राजा राममोहन राय का प्रमुख बिंदु है एकेश्वरवाद का प्रतिपादन। क्या है? एकेश्वरवाद का प्रतिपादन और बहुदेववाद का खंडन। ठीक है, तो मैंने बोला ईश्वर एक है। एकेश्वरवाद का अर्थ क्या है? ईश्वर एक है। ठीक है ना, क्या है? ईश्वर एक है। बहुदेववाद मतलब बहुदेववाद मतलब बहुत से जो देवता की जो परंपरा है उसको उन्होंने उनका खंडन किया। ठीक है, तो ये लाइन आप लिख सकते हैं यहाँ भी शॉर्ट में। ईश्वर की एकता का समर्थन केंद्रीय तत्व था। एकेश्वरवाद का प्रतिपादन करते हुए उन्होंने हिंदुओं के बहुदेववाद के विचारों का उन्होंने खंडन किया। ठीक है, पहला बिंदु। दूसरा बिंदु है मूर्ति पूजा और बलि प्रथा का विरोध। दूसरा बिंदु क्या है कि मूर्ति पूजा, वो उनके बारे में क्या कहा, राजा राममोहन राय मूर्ति पूजा का घोर विरोध किया। उन्होंने विश्वास था कि इसने असंख्य विभाजन और उपविभाजन हिंदू उपविभाजन उत्पन्न करके हिंदू समाज की एकता और जड़ों पर कुठाराघात किया है। उन्होंने ये प्रतिपादन किया कि मूर्ति पूजा हिंदू धर्म का कोई मौलिक अंग नहीं है, अपितु इसके चलन के बाद में जाकर हुआ है। मूर्ति पूजा के पक्ष में सूक्ष्म तर्क दिया, असली चीज श्रद्धा है। मूर्ति पूजा मूर्ति की श्रद्धापूर्वक पूजा कीजिए तो ईश्वर प्राप्त होगा। लेकिन राजा राममोहन राय धार्मिक क्षेत्र में विवेक संगत मार्ग अपनाने के पक्ष में थे। उनका कहना था कि जीवन के साधारण कार्य व्यवहार में भी हम जब नाप तोल कर कार्य करते हैं तो चरम और महत्व की बात को हम सोच समझ के नाप तोल के मार्ग पर छोड़कर केवल श्रद्धा के आश्रय आश्रय कैसे बैठे रहें। तो उनकी जो कोटेशन थी उसे आप अच्छे से पढ़ें। तो वो ये कहना चाह रहे हैं कि हम कोई छोटा से छोटा कार्य भी नाप तोल के करते हैं तो अगर कोई महत्वपूर्ण जो कार्य है वो बिना श्रद्धा के सहारे कैसे किया जा सकता है। तो उन्होंने इस तरह के जो कार्य थे उनको मानवता और मानवता विरोधी और मूर्खतापूर्वक कार्य बताया। उन्होंने क्या कहा कि ये कार्य जो है मूर्ति पूजा वो क्या है, मानवता विरोधी। क्या है ये कार्य? मानवता विरोधी लिख सकते हैं आप। ये कार्य क्या है? मूर्ति पूजा और मानवता विरोधी और मूर्खतापूर्वक कार्य, मूर्खता पूर्वक कार्य। उन्होंने इन कार्यों को क्या बताया कि मूर्ति पूजा और बलि प्रथा जैसी व्यवस्था है वो क्या है, मानवता विरोधी है। ठीक है, ये इंसानियत का जो नीतियों का उल्लंघन करती है और ये कार्य क्या है, मूर्खतापूर्वक कार्य है। तीसरा जो बिंदु है वो है परंपराओं का अंधानुकरण। परंपरा मतलब जो परंपरा प्राचीन समय से जो चली आ रही थी, मूर्ति पूजा, एकेश्वरवाद, बहुदेववाद, सती प्रथा, है ना, जो आदि जो व्यवस्थाएं थी वो क्या थी, एक परंपरागत व्यवस्था जो प्राचीन काल से चली आ रही थी, तो उनका उन्होंने विरोध किया।
यदि हमने परंपरावादिता का मार्ग अपनाया तो हम, हमारा विवेक हमसे दूर भाग जाएगा। राजा राममोहन राय का क्या तर्क था कि यदि हमने परंपरावादिता के मार्ग को अपनाया तो जो हमारा विवेक, हमारी बुद्धि है वो हमसे दूर भाग जाएगी और हम कभी कार्य को संपन्न नहीं कर सकते। इस आधार पर राजा राममोहन राय परंपरावाद के अंधानुकरण का विरोध करते हुए करते हैं। ठीक है, वे पश्चिम के अंधानुकरण के भी विरोधी थे। जो पाश्चात्य जो, जो चीज़ें थी उनके भी, पाश्चात्य संस्कृति थी, सभ्यता थी, वो उनके भी विरोधी थे कि इस तरह से व्यवस्था, ऐसी व्यवस्था भी नहीं हो सक होनी चाहिए जिससे हमारी संस्कृत संस्कृति या सभ्यता नष्ट हो। नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है धार्मिक सहिष्णुता का प्रतिपादन। नेक्स्ट पॉइंट क्या है? धार्मिक सहिष्णुता का प्रतिपादन। राजा राममोहन राय धार्मिक क्षेत्र में सहिष्णुता को सर्वाधिक महत्व देते थे। किसी धर्म या संप्रदाय विशेष अथवा उसके अनुयायियों के प्रति घृणा के भाव प्रबल विरोधी थे। सहिष्णुता और शालीनता उनके जीवन और स्वभाव का कार्य का अंग थी। वे किसी विवाद विवाद और अशालीन भाषा के प्रयोग की बात सोच भी नहीं सकते थे। वे धार्मिक सामंजस्य के प्रतीक थे। क्या है? मानव धार्मिक सामंजस्य के प्रतीक और विशुद्ध मानवतावाद के उपासक थे। ठीक है, तो धार्मिक सहिष्णुता मतलब वो इस तरह की कोई व्यवस्था नहीं चाहते थे जिससे किसी को वाद विवाद और जैसी व्यवस्थाएं उत्पन्न हो। राजा राममोहन राय के जो जो अगले विचार इस दिशा में वो धार्मिक जीवन धार्मिक जीवन कट्टर धार्मिकता और विविध आडंबर युक्त व्यवहार से ग्रस्त था और दूसरी ओर समाज में एक वर्ग ईसाइयत के मोहजाल की ओर बढ़ गया। उन दोनों स्थितियों का विरोध कर भारतीय समाज के नए मापदंड को सही दिशा में प्रवृत्त किया। उन्होंने हिंदू धर्म को ईसाई धर्म का आहार बनने से बचाया। ठीक है ना, क्या किया उन्होंने? हिंदू धर्म को ईसाई धर्म का आहार, मतलब प्राचीन समय में क्या हो रहा था कि हिंदू धर्म को जबरन रूप से ईसाई धर्म स्वीकार करवाया जा रहा था। तो इस तरह की जो व्यवस्था थी धार्मिक विचारों में, वो इस तरह की व्यवस्था भी नहीं चाह रहे थे। आगे चलिए अब हम विचार करते हैं राजा राममोहन राय के सामाजिक विचारों के बारे में। राजा राममोहन राय के सामाजिक विचार या समाज के प्रति विचार, ठीक है, वो क्या थे सामाजिक विचारों में? जैसे मैंने बताया पहले आपने, जब सामाजिक, समाज का मतलब समाज, ठीक है, उसके अंदर उन्होंने सती प्रथा का विरोध किया, ठीक है, बलि प्रथा का विरोध किया, नारी स्वतंत्रता, नारी शिक्षा, नारी अधिकार, ठीक है, जाति प्रथा का विरोध किया। तो ये क्या है? सामाजिक विचार है, है ना, उनके बारे में हम विस्तृत चर्चा करते हैं।
राजा राममोहन राय के समय सामाजिक जीवन अनेक कृत्यों से ग्रस्त था। समाज में रूढ़ियों ने अपना प्रभाव जमा लिया। स्त्री जाति को हीन भावना से देखा जाता था। जैसा कि मैंने आपको बताया, चार बिंदु लिखे थे मैंने उस समय कि स्त्री शिक्षा, स्त्री अधिकार, स्त्री उद्धार या स्त्री स्वतंत्रता। तो कौन कौन से बिंदु थे? नारी स्वतंत्रता, नारी स्वतंत्रता, नारी अधिकार, नारी शिक्षा और नारी उद्धार। में डायरेक्ट लिख रहा हूँ ना, नारी उद्धार, ठीक है ना। तो ये चार बिंदुओं पे उन्होंने प्रमुख रूप से जो जोर दिया स्त्रियों की दुर्दशा को सुधारने के लिए। उस समय स्त्री जाति को हीन भावना से देखा जाता था और पाश्चात्य देशों के संपर्क में स्थापित करना अनुचित समझा जाता था। सामाजिक जीवन में जड़ता, हीनता, विश्व श्रृंखलता और कूपमंडूकता समाहित हो गई। सामाजिक जीवन के इस अधिकार को दूर करने के लिए राजा राममोहन राय ने विवेक को विवेक और प्रकाश की ज्योति जलाई। ठीक है, अब उनका जो प्रमुख बिंदु है वो पहला बिंदु है परंपरावादिता का विरोध। ठीक है, उनके चिंतन में सबसे प्रमुख अंग परंपरावादिता का विरोध है। उनका विचार है कि सामाजिक जीवन के अंतर्गत किसी स्थिति को न तो इस कारण से श्रेष्ठ समझा जा सकता है जो लंबे समय से चली आ रही है, और न ही इस कारण से श्रेष्ठ समझा जा सकता है कि पश्चिमी देशों में ऐसा होता है। हमें अपने देश के, वो क्या चाहते थे, हमें अपने देश के अतीत या और पश्चिम किसी भी का भी अंधानुकरण करने की आवश्यकता नहीं है। सामाजिक जीवन में आज की परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए विवेक संगत का मार्ग अपनाना चाहिए। जो आज की परिस्थितियों के अंदर सामाजिक जीवन में आज की परिस्थितियों में क्या चीज़ अच्छी है वो चीज़ हमें करनी चाहिए। उनका परंपरावादी जो विचारधारा है उसका अंधानुकरण नहीं करना चाहिए। नेक्स्ट जो बिंदु है सती प्रथा का विरोध। सती प्रथा का विरोध उनके करने के पीछे उनकी घरेलू एक कहानी है, ठीक है ना। उनकी घरेलू कहानी क्या है, आइए पढ़ते हैं। राजा राममोहन राय ने सती प्रथा के विरोध में जो अभियान प्रारंभ किया वे सर्वविदित थे। 1811 में, जैसा कि मैंने बताया, उनके भाई क्या नाम था, जगमोहन, ठीक है। 1811 में जब उनके अग्रज जगमोहन की मृत्यु के बाद उनकी भाभी को स्वयं उनकी इच्छा के विरुद्ध बल प्रयोग करके जद्दा जला दिया गया, तो संभवतः ये मानवीय दृश्य उनके हृदय पटल पर अंकित हो गया और उन्होंने क्या है, सती प्रथा समाप्त करने की शपथ ली, ठीक है ना। उन्होंने कसम ली कि वो सती प्रथा को समाप्त करके जो इस समाज के अंदर कुसंस्कार हैं तो उन्हें समाप्त करेंगे।
अठारह सौ अठारह में उन्होंने सती प्रथा उन्मूलन के लिए विख्यात आंदोलन प्रारंभ किया। उन्होंने ये जो आंदोलन है कब प्रारंभ किया? अठारह सौ ग्यारह में तो उनकी भाई की मृत्यु हुई सती प्रथा के दौरान। उन्होंने उनके भाई के साथ भी उनकी पत्नी को जीवित जला दिया गया। तो ये जो मानवीय कृत्य था, ये कुसंस्कार था, उनका उनके मानवीय जीवन पर बहुत ज़्यादा गहरा प्रभाव पड़ा। उन्होंने अठारह सौ अठारह में एक विख्यात आंदोलन प्रारंभ किया और अठारह सौ उनतीस में एक पुस्तक भी लिखी। और उनके प्रचार और आंदोलन के फलस्वरूप तत्कालीन governor general Lord William Bentinck ने सत विनिमय ने विनिमय विनिमय मतलब कानून का एक पार्ट है ना, विनिमय सत्रह के अंतर्गत सती प्रथा को अवैध घोषित कर दिया। ठीक है ना, किसके सहयोग से हुआ? लॉर्ड विलियम बेंटिंक, है ना, सती प्रथा को अवैध घोषित कर दिया। मतलब इस तरह सती प्रथा निषेध जो कानून बन गया है ना, तो इसे आप ध्यान रखें। नेक्स्ट जो इनका बिंदु है, नारी स्वतंत्रता, नारी अधिकार, नारी शिक्षा और नारी उद्धार, ये चार बिंदु हैं, उन्हें आप अच्छे से रट लें कि उन्होंने <clears throat> नारी स्वतंत्रता, नारी अधिकार और नारी शिक्षा और नारी उद्धार, इन बिंदुओं पर उन्होंने विशेष ध्यान रखा, क्योंकि जो उन पे परिवार पर जो घटनाएं घटी, समाज द्वारा जो परंपरा थी, है ना, कि पति के मरने पर मरने के बाद में उनके जो समाज के जो विचार होते हैं कि उनकी समाज के जो विचार होते हैं कि पति के मरने के बाद में औरत चरित्रहीन हो सकती है, वैसा हो सकता है, है ना। तो इस तरह के जो सामाजिक जो विचार थे उनका उन्होंने खंडन किया और परंपरावादिता का विरोध करते हुए उन्होंने सती प्रथा का विरोध करते हुए उन्होंने एक आंदोलन शुरू किया। इसके फलस्वरूप जो लॉर्ड विलियम बेंटिंक जो तत्कालीन गवर्नर था, उन्होंने सती प्रथा को अवैध घोषित कर दिया। तत्कालीन भारतीय समाज में स्त्री जाति को अत्यंत हीन भावना से देखा जाता था और जन्म से लेकर मृत्यु तक उनका जीवन वेदना और पराधीनता में जकड़ा हुआ होता था। ठीक है, भारतीय इतिहास का उदाहरण देकर उन्होंने ये सिद्ध किया कि लीलावती, ठीक है, जो स्त्रियों की बातें रखी उन्होंने, बातें रखते हुए उन्होंने ये कहा कि लीलावती, ये जो महान स्त्रियाँ थी, भानुमति, कर्णट राजा एवं कालिदास की पत्नी तथा मैत्रेयी आदि नारियाँ प्रतिभा, विधवा और ज्ञान की साकार मूर्ति थी। उन्होंने ये स्पष्ट किया कि यदि स्त्री, पुरुष और स्त्री दोनों के चरित्र का तुलनात्मक मूल्यांकन किया जाए तो आसानी से ये पता चल जाएगा कि स्त्रियां भी किसी चीज़ में पीछे नहीं है। ठीक है, तो उन्होंने राजा राममोहन राय ने नारी स्वतंत्रता, नारी अधिकार, नारी शिक्षा, नारी उद्धार के बारे में अपने प्रमुख विचार, सामाजिक विचार दिए।
नेक्स्ट जो सामाजिक विचारों में उनका जो चौथा चौथा बिंदु है वो है जातिगत और जातिगत संकीर्णताओं का विरोध। जाति प्रथा और जातिगत संकीर्णता, मतलब उस समय जो प्राचीन काल के अंदर जो आज भी वर्तमान में जातिगत जाति प्रथा है, है ना, तो उसके अंदर एक समाज का एक उच्च वर्ग एक निम्न वर्ग जैसी दो व्यवस्था आज भी प्रचलित हैं। समाज में कुछ वर्ग अपने आप को उच्च समझते हैं और कुछ वर्ग अपने आप को निम्न समझते हैं, ठीक है। तो प्राचीन काल की जो व्यवस्था थी वर्ण व्यवस्था, उसमें ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र आदि जो वर्ण के जो लोग थे उनको अपने जन्म के से ही वो व्यवस्था मिल जाती, चाहे वो अयोग्य हो तो भी वो एक तरह से योग्य, अपने आप को योग्य समझते थे। तो ये जाति प्रथा जो समाज के अंदर जो एक बहुत बड़ा भेदभाव है, एक बहुत बड़ी कुरीति है, है ना, उसका उन्होंने खंडन किया कि समाज में इस प्रकार की व्यवस्था नहीं हो। तो राजा राममोहन राय क्या कह रहे हैं, हिंदू समाज जातियों के आधार पर अनेक इकाइयों में विभाजित है। जैसा मैंने बताया, हिंदू समाज के अंदर जो वर्ग आज भी बने हुए हैं, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, मतलब जो निम्न वर्ग हैं, ये उच्च वर्ग हैं, तो इस प्रकार की जो जाति व्यवस्था है उनके बारे में। और ये जातियाँ उपजातियों में विभाजित हो गई, जिससे सामाजिक जीवन में अनेक संकीर्णताओं ने घेर लिया। राय ने जाति प्रथा के विरुद्ध प्रचार किया और ये दृढ़ विश्वास व्यक्त किया कि हिंदुओं की राजनीतिक कमजोरी और परिणामतः पराधीनता के कारण उनमें असंख्य जातियों की और उपजातियां होना है। क्या कहा उन्होंने? राय ने हिंदू जाति प्रथा के विरुद्ध प्रचार किया और ये कमजोरी के बारे में बताया उन्होंने ना। जाति प्रथा का विरोध करते हुए उन्होंने दो बातों पर बल दिया। जाति का आधार, ये अच्छी बात बताई उन्होंने, ध्यान करना। जाति का आधार जन्म नहीं वर्ण कर्म होना चाहिए। जाति का आधार जन्म नहीं वर्ण कर्म होना चाहिए। मतलब कर्म के अनुसार कोई भी व्यक्ति किसी भी वर्ण का हो, किसी भी समाज का हो, वो व्यक्ति अपने कर्म के आधार पर आगे बढ़ सकता है। दूसरा, किसी व्यक्ति को जाति के आधार पर श्रेष्ठ और है नहीं माना जा सकता। किसी भी व्यक्ति को जाता चाहे वो किसी भी वर्ण में जन्म लिया हो, उसके आधार पर उसे कमजोर नहीं माना जा सकता है। उसकी उपलब्धियों, गुणों और मान्यताओं के आधार पर उसे श्रेष्ठ माना जा सकता है। उसने क्या कार्य किए, अगर एक उच्च वर्ग का व्यक्ति, अगर ब्राह्मण वर्ग का व्यक्ति भी अगर हीन कार्य करे, ठीक है, तो उसे उच्च नहीं माना जाना चाहिए। जबकि अगर कोई शूद्र जाति या निम्न जाति का कोई भी व्यक्ति अगर कोई अपने गुणों, उपलब्धियों और योग्यताओं के आधार पर अगर वो अच्छा कार्य करे तो उन्हें भी अच्छा माना जाना चाहिए। नेक्स्ट चलिए अब हम बात करते हैं राजा राममोहन राय के शिक्षा संबंधी विचार। शिक्षा के बारे में राजा राममोहन राय के अपने क्या विचार थे उनके बारे में हम चर्चा करते हैं।
जैसा कि मैंने आपको बताया कि राजा राम की शिक्षा के बारे में जो बोर्ड पे मैंने स्लाइड लिखी थी उसमें राजा राम मोहन राय को कितनी भाषाओं का ज्ञान था? छह भाषाओं को, जिनमें बंगला भाषा, अरबी भाषा, फारसी भाषा, हिंदी भाषा, संस्कृत भाषा और अंग्रेजी भाषा आदि भाषाओं का उनको ज्ञान प्राप्त था। और हिंदू धर्म, मुस्लिम धर्म, ईसाई धर्म, उनके आदि धर्म ग्रंथों को उन्होंने अध्ययन किया, उनके अपने विचारों को अपना स्थान दिया कि कौन सी चीज़ समाज के लिए अच्छी है, है ना। तो ये चीज़ें उन्होंने भारतीय समाज को दी। तो आइए चलते हैं हम राजा राम मोहन राय के शिक्षा संबंधी विचारों के बारे में अध्ययन करते हैं। राजा राम मोहन राय, आप चाहे वापस नोट कर ले पुणे, बंगला, फारसी, अरबी, संस्कृत, हिंदी और अंग्रेजी <clears throat> छह भाषाओं के विद्वान थे। वे शिक्षाविद थे और शिक्षा के प्र, प्रचार प्रसार में उनका <clears throat> उनकी गहरी रुचि थी। इस संबंध में वे कहते थे, भारत के लिए शिक्षा के विस्तार की सबसे अधिक आवश्यकता है। शिक्षा का विस्तार का काम शुरू होना चाहिए समाज के निम्नतम स्तर से। <clears throat> राजा राम मोहन राय जानते थे कि जो भारतीय समाज का जो, जो निम्न स्तर है, ठीक है, जो शूद्र व्यवस्था है, शूद्र जो वर्ग है, वो आज भी शिक्षा से <clears throat> वंचित है। अगर इस वर्ग को अगर ऊंचा नहीं उठाया तो वो एक हाशिए की हाशिए में आ जाएगा, मतलब एक ये वर्ग शिक्षा और सभ्यता से वंचित रह जाएगा। राजा राम मोहन राय ने आधुनिक पाश्चात्य शिक्षा पद्धति को अपना समर्थन प्रदान किया। ईस्ट इंडिया कंपनी ने ये निश्चय किया कि भारत में शिक्षा विस्तार के लिए संपूर्ण संपूर्ण राशि संस्कृत शिक्षा प्रतिष्ठानों के लिए खर्च की जाएगी। तो राजा राम मोहन राय को ये विचार पसंद नहीं आया। उन्होंने गवर्नर जनरल लॉर्ड एमस्टर को अपनी ऐतिहासिक पत्र में लिखा, इन्वर्टेड कोमा, इन नोट कर लें आप, अच्छी कोटेशन है। यदि ब्रिटिश व्यवस्था का उद्देश्य भारतीयों को सदा अज्ञान के अंधकार में रखना हो तो फिर संस्कृत प्रणाली ही अच्छी है, परंतु जब सरकार भारतीय जनता की प्रगति चाहती है तब आधुनिक एवं उदार शिक्षा प्रणाली द्वारा गणित, प्राकृतिक विज्ञान, रसायन शास्त्र, शरीर विज्ञान एवं अन्य उपयोगी विज्ञान विषयों का शिक्षा दी जानी चाहिए। तो राजा राम मोहन राय क्या चाह रहे थे कि पाश्चात्य शिक्षा के साथ साथ संस्कृत शिक्षा प्रणाली तो अच्छी तो है, लेकिन साथ साथ उन्हें गणित, प्राकृतिक दर्शन, रसायन शास्त्र शास्त्र, शरीर विज्ञान और अनेक जो उपयोगी विषय हैं उनकी भी शिक्षा भारतीय लोगों को दी जानी चाहिए। पाश्चात्य शिक्षा पद्धति के समर्थक होने पर भी राजा राम मोहन राय भारतीय संस्कृति के गौरव गौरव ग्रंथों के अध्ययन अध्यापन के पूर्ण सजग थे। राजा राम मोहन राय पाश्चात्य जो शिक्षा थी, पद्धति थी, उसके समर्थक थे। साथ साथ वो भारतीय संस्कृति जिसमें संस्कृत है ना और गौरव ग्रंथों के अध्ययन के प्रति पूर्ण सजग थे। उनका विचार था कि देश की वास्तविक उन्नति के लिए पाश्चात्य विश्व से संबंध स्थापित करके कदम से कदम मिलाकर चलना पड़ेगा।
अतः शिक्षा के क्षेत्र में पाश्चात्य प्रणाली को अपनाना जरूरी है, किंतु इसका अर्थ ये नहीं है कि हमें संस्कृत शिक्षा की अवहेलना करें। ठीक है, तो वो ये चाह रहे थे कि पाश्चात्य शिक्षा हो साथ साथ हमें शिक्षक जो संस्कृत शिक्षा है, सभ्यता है, उसको भी हमें लेकर चलना पड़ेगा। वेद और वेदों के वेद उपनिषद के अध्ययन को प्रोत्साहित करने के लिए उन्होंने वेदांत कॉलेज की स्थापना की। ये ध्यान रखें, वो ये नहीं चाह रहे थे कि पाश्चात्य शिक्षा ही बढ़े, ठीक है ना, पाश्चात्य शिक्षा के साथ साथ वो ये चाह रहे थे कि संस्कृत शिक्षा को भी बढ़ावा मिले। तो उन्होंने किसकी स्थापना की? वेदांत कॉलेज की। किसकी स्थापना की? <clears throat> वेदांत कॉलेज की स्थापना की। उन्होंने बंगला और हिंदी भाषा में भी साहित्य की रचना की। बंगला में गद्य साहित्य की रचना कर कर करके बंगाल की शिक्षा में बड़ी सेवा की। वे ही प्रथम व्यक्ति थे जिन्होंने बंगला में धार्मिक, दार्शनिक, साहित्यिक और ऐतिहासिक पुस्तकें लिखी। धार्मिक, साहित्यिक और ऐतिहासिक पुस्तकें लिखी। उनके मन मस्तिष्क में संस्कृत, बंगला और हिंदी के प्रति तीव्र अनुराग था। राजा राम मोहन चाहते थे कि भारत में प्राथमिक शिक्षा निःशुल्क और अनिवार्य हो। नारी शिक्षा की भी प्रबल समर्थक थे उन्होंने वे, लेकिन वे इस दिशा में किसी संस्था की स्थापना नहीं कर पाए। ठीक है, प्रमुख चीज़ ये, इसको भी आप अंडरलाइन करें कि वो क्या चाहते थे कि जो प्राथमिक शिक्षा है वो क्या हो, निःशुल्क हो, और वो नारी शिक्षा जो स्त्रियों की जो शिक्षा है उसके भी प्रबल समर्थक थे। अब आइए चलते हैं हम लास्ट जो पॉइंट है आपके राजा राममोहन राय के आर्थिक विचार। आर्थिक क्षेत्र में राजा राममोहन राय के क्या विचार थे उसके बारे में हम चर्चा करते हैं। राजा राममोहन राय ने विधिवत रूप से किन्हीं आर्थिक सिद्धांतों का प्रतिपादन नहीं किया। ध्यान रखें कि राजा राममोहन राय थे जो उन्होंने जो आर्थिक विचारों में किसी आर्थिक सिद्धांतों का प्रतिपादन नहीं किया, लेकिन देश की आर्थिक समस्याओं के प्रति वे निश्चित रूप से जागरूक थे। आर्थिक क्षेत्र में उन्होंने प्रमुखतया इन उद्देश्यों से प्रेरित थे कि भारत की साधारण जनता, किसानों और मजदूरों मजदूरों की जमींदारों, जागीरदारों और शासन से शोषण से रक्षा करनी होनी चाहिए। क्या चाहते थे वो शोषण से, आर्थिक विचारों में क्या चाहते थे कि शोषण से रक्षा। दूसरा, आर्थिक विचारों में वो क्या चाहते थे, सैनिक व्यय में कमी, ठीक है ना। तो आप इन्हें पॉइंट में लिख दें, मैं लिख देता हूँ आपको ना। आर्थिक विचारों में क्या चाहते थे वो, पहला शोषण से रक्षा, दूसरा सैनिक व्यय में कमी, जो सेना के ऊपर जो खर्च हो रहा है वो कम से कम किया जाए, सैनिक व्यय में कमी। तीसरा, कर, टैक्स कम हो, ठीक है, टैक्स कम हो, ठीक है। और जो धन निकासी हो रही है उस पर रोक लगनी चाहिए। जो भारत का पैसा बाहर जा रहा है, विदेशों में जा रहा है, उस पर रोक होनी चाहिए। धन निकासी पर रोक, आप इसे लिख सकते हैं पॉइंटों में ना, धन निकासी पर रोक। ये क्या हो गए राजा राममोहन राय के आर्थिक विचार। धन, देश से धन के निकासी को रोका जाना चाहिए और आर्थिक विकास के लिए शासन के द्वारा सभी संभव कठम कदम उठाने चाहिए। किसानों और मजदूरों की हित की चिंता करते हुए राजा राममोहन राय ने ही सबसे पहले भारतीय जमींदारी प्रथा के विरोध में आवाज़ उठाई। उन्होंने कहा कि जमींदार तथा जागीरदारों, किसानों और मजदूरों के शोषक हैं। कौन? जमींदार और जागीरदार क्या है? मजदूरों के शोषक हैं और देश की आर्थिक सामाजिक पतन का एक प्रमुख कारण है। आर्थिक विचारों में उन्होंने क्या कहा कि ये जो जमींदार और जागीरदार है वो क्या है, मजदूरों के शोषक हैं और वो देश की आर्थिक सामाजिक पतन का एक प्रमुख कारण है। आर्थिक विकास हेतु राय ने स्वतंत्र व्यापार के विचार का समर्थन किया। उन्होंने ये भी विचार रखा कि देश से बाहर जाने वाले माल पर शासन द्वारा कर हटा ले लिया जाना चाहिए, जिससे विदेशी बाहर बाजार में माल की अच्छी खपत हो। जो आप निर्यात कर रहे हो, उनका कहने का मतलब क्या था, बाहर से जाने वाले माल मतलब निर्यात कर कम हो। उनका मतलब क्या था, निर्यात कर, जो माल भारत से बाहर जा रहा है निर्यात कर कम हो। उनका विचार क्या था कि ये जो माल है, जो सामान उत्पादित वस्तु है, वो जो बाहर से बाहर विदेशों में जा रही है, उस पर क्या हो, निर्यात कर कम हो, ठीक है, जिससे क्या होगा, जिससे विदेशी बाहर बाजार में भारत माल की अच्छी खपत हो, ठीक है ना। राजा राम मोहन राय भारत से इंग्लैंड को धन की निकासी पर चिंतित थे। धन की निकासी मतलब जो पैसा भारत से बाहर जा रहा है इंग्लैंड में, उसके विषय को लेकर बहुत चिंतित थे, इसे रोकना चाहते थे। इसलिए उन्होंने ये प्रस्ताव दिया कि भारत में पूंजी संग्रहित करने वाले धनी और सच्चरित्र यूरोपियनों को भारत में ही अपना घर बना लेने के लिए प्रोत्साहित किया जाना चाहिए, ठीक है। मतलब जो यूरोपियन है, जैसे ईस्ट इंडिया कंपनी, उन्होंने भारत में आकर शासन किया, तो उनका भी विचार था कि जो विदेशी कंपनियां हैं यहाँ पर आके अपने माल को उत्पादित करें, जिससे धन की निकासी को रोका जाए। भारत में यूरोपियनों के आवास संबंधी राजा राममोहन राय के इस विचार में से कुछ गलतफहमियां पैदा हो गई और आरोप लगाया गया कि वे भारत में यूरोपियनों को प्रवेश को प्रोत्साहन दे रहे हैं। जैसा कि मैंने अभी बताया ईस्ट इंडिया कंपनी की, जैसे वो क्या चाह रहे थे राजा राममोहन राय कि विदेशी कंपनियां भारत में आए और वो अपने उत्पादन को करें, ठीक है। और इस प्रकार उन्होंने विचार था कि इससे धन की जो निष्कासन है, जो भारत का धन है विदेशों में नहीं जाएगा। तो इस तरह से जो के विचार राजा राममोहन राय ने दिए तो उनसे कुछ भ्रांतियाँ गलतफहमियाँ पैदा हो गई। उन पर यह आरोप भी लगाया गया कि वे यूरोपियन कंपनियों को भारत में प्रोत्साहित कर रहे हैं, ठीक है ना, ये चीज़। लेकिन इस प्रसंग में राय का उद्देश्य केवल ये था कि देश का धन बाहर न जाए। उनका क्या था, देश का धन बाहर न जाए और यूरोपियन अपनी पूंजी भारत के औद्योगिकरण में लगाकर आर्थिक और औद्योगिक विकास को आगे बढ़ा जाए। तत्कालिक भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी को नमक तैयार करने का एकाधिकार प्राप्त था। राय का विचार था कि इस एकाधिकार को समाप्त किया जाना चाहिए। ईस्ट इंडिया कंपनी क्या करती थी, नमक पर कर, नमक तैयार करती थी, उसको एकाधिकार को समाप्त किया जाना चाहिए, जिससे कम मूल्य पर ज़्यादा अच्छा नमक प्राप्त हो सके। इसके इसके साथ ही हमारा ये आज का ये चैप्टर है राजा राममोहन राय कंप्लीट होता है, पूर्ण होता है। इसके अंदर हमने प्रमुख जो चीज़ें मैं आपको वापस रिपीट कर दूं कि राजा राममोहन राय का जीवन परिचय, उनके द्वारा लिखित जो ग्रंथ थे उनके बारे में हमने चर्चा की, उनकी किन किन भाषाओं का ज्ञान था, बंगला, अरबी, फारसी, हिंदी, संस्कृत, अंग्रेजी, ठीक है ना। उन्होंने दो भाषा में अखबार लिखे, समाचार पत्र जिसमें संवाद कौमुदी बंगला भाषा में, मिरातुल अखबार फारसी भाषा में। उन्होंने के जो प्रमुख विचार दिए उनमें एकेश्वरवाद, बहुदेववाद, मूर्ति पूजा, सत्य प्रथा, प्रेस की स्वतंत्रता, बलि प्रथा, महान मानवतावादी, नारी स्वतंत्रता, नारी शिक्षा, नारी अधिकार, नारी उद्धार, जाति प्रथा का विरोध, बुद्धिवादी दृष्टिकोण, पाश्चात्य जो शिक्षा थी उसके समर्थक, है ना, आदि इन विचारों पर हमने अध्ययन किया। साथ ही हमने उनकी जो विस्तृत पॉइंटों को लिया, जिसमें हमने राजनीतिक, राजा राममोहन राय के राजनीतिक विचार, धार्मिक विचार, सामाजिक विचार, शिक्षा संबंधी विचार और आर्थिक विचारों आदि बिंदुओं पर हमने चर्चा की। अब जो हमारा नेक्स्ट जो टॉपिक होगा वो है स्वामी दयानंद सरस्वती। Thank you.